हेलो फ्रेंद्स वेलकम टो माई चैनल आज मैं आप लोग के लिए एक नई चीजी लेके आई हूँ मेरे पास कुछ वेश्ट एक्सरे रखे थे जिनका को यूज नहीं था तो मैं आज आप लोग को एक्सरे से एक बहुत अच्छा फ्लावर ट्री बना के बताने वाली हूँ तो देखिए कैसे बनाते हैं इनको यह मेरे पास कुछ एक्सरे रखे थे बड़े साइज के एक्सरे हैं आप चाहे तो कोई भी एक्सरे ले सकती है जैसे भी आपके पास है और मैंने इस पर पहले यह टेप चिपकाई है सेलो टेप गिफ्ट वाली है यह चमकीली वाली और तो चलए चोटा चोटा इस तरह से कट कर लिया है तो देखते आएं के हैं एक जिसकी मेरे पास किया थैश यह बड़ा एक्सरे है तो मह इसको इस तरह से रख्थे विश्ग और यह क्रीन कलर का या मेरे पास चार पास तरह की गिप्ट वाली टेप है यह बनात जो तो मैं इस तरह की टेप लेनूंगी और इस तरह से मैं इस पर एक सेटी किनारे किनारे चिपकालूंगी इस तरह से सैड सैड ले चिपकाल ले तोड़ा बहुत को यहां कॉनर से लेके तो कोई बात नहीं तरह से चिपकाले बारी बारी से में सारी कलर्स चिपकालूंगी इसमें थोड़ी एक इस तंच की दूरी कर इस तरह में पूरे एक सेटी किनारे चिपकालूंगी जैसे कि में इनमें चिपकाला हुआ है और नीचे से यह मैंने तीन इंच छोड़ा हुआ है नीचे तीन इंच के गैप में मैंने टेप नहीं चिपकाई है और मैंने इसकी एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नोग दस दस लाइने लगा लिए आप चाहें तो कितनी भी लगा सकते हैं या आप इसमें गैप ना ना भी रखें तो कोई बात लेए जैसा आपको अच्छा लगें उस तरह से आप एक्सरे पर यह टेप चिपका लें और इस तरह से साइड साइड से पतला पतला कट कर लें इस तरह से जहां यह बैने लाष्ट में चिपकाया हुआ है सिर्फ यहीं तक कट करना है आप इस तरह से पतला पतला काट लें इस तरह से जैसे कि मैंने यह काट के रखा हुआ है तो आएक देखते हैं कैसे बनाते हैं हमने यह पूरे टोटल पांच एक्स लिया हैं है चार तो यह बड़े बड़े है और एक चोटा वाला है कि आप चाहें तो बड़े एक्सरे भी यूज कर सकते च्छोटे एक्सरे जैसे कि मैंने पहले बताया था जिस तरह के आपके पास है उस तरह के आप यूज़ कर सकती त्हाइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं आप यह देखें मेने अपने सारे एक्स-ड प्रपशार चोटे इसारे इसके लिए यह इसके किनारे पे यह अगर आपके पास बाल्स नहीं है तो जरूरी नहीं लगा है ऐसे भी अच्छा लगता है लेकिन मैं इसमें लगा रही हूं ये इस तरह से अपने आप ऐसे ही चला जाता है ये ये इसमें सबके सारी पतीयों के किनारे किनारे आप लगाने इस तरह से चाये तो और चाई तो ना भी लगा तो उ हम अच्छा लगा है अठी है इस्ट मेत उसले है अधियों यह इतना बड़ा पाइप ची लकडि 12 इंच चाहिए ये कि मेरे पास लपड़ी नहीं थी मैंने चोटा सा पाइप ले लिया है जो सबसे पहले फोल लपेट लेंगे इसको इसे उपर से लग रखें इस तरह से जो टेप है इसको उम इस तरह से लगा लेंगे इसको इस तरह से चुपका लेंगे पहले किनारा यहां पर इस तरह से लगा लेंगे अभी आसान से लिपड़ सकता है चूटेगा नहीं और इसको गेरे-देरे थोड़ा-थोड़ा करें ऐसे लपेड़ते चलेंगे एकदम टाइट होना चाहिए लपेड़ी को गुमाते चले जाए और अर्वेजिए को सीधा रखें अगैं अगा है है पमेशेश तो देखें लिपड़ चुका है आप फिर शेस पर यहां से शेलो टेप लगालें इस तरह से जहां पर इमर एक से कतंवा वहां से कोर्णर चिपका है लगाए और इस तरह से अग्दम टाइट करते हैं वह बादा है अग्दम अच्छे लगा लेंगे ताकि यह नाच्छे लगा लेंगे ताकि यह यह देखिए मैंने यह इसको अच्छे तरह लपेट लिया है अब इसके ऊपर में कोई भी यह गिफ्ट वाली टेप एक लपेट दो हुए इस तरह से इसके ऊपर कोई भी यह वाली टेप लिफ्ट लेंगे इस तरह से गुमा लेंगे के के देखिए मैंने इसको लिपेट लिया इस तरह से हैं और में दूसरा एक स्रेह लिपेटूंगी ये मैंने सेकेंड है पे भी दोनु तरफ से ये टेप लिप पेटा हुआ था कि ये अब मैं दूसरे एक से को पेट इस तरफ से इसको भी जैसे मैंने यहां पर था यह वाली नीचे वाली ये इसके गॉल्डन वाले के उपर आनी चा कि इस तरह से अब मैं इसको इस तरह से रपीटूंगे अब यह देखिए पहले यहां पे जिपका के तोड़ा सा अब यहां पे इसको यहां से कट करोंगे इस तरह से अब इसको अराम से देरे देरे यहां पे याद रखें यह एक ही साइज आना चाहिए उपर नीचा नहीं होना चाहिए इस तरह से पूरा एक से लिपेट लोगी है कि मैंने दूसरा वाला भी लिपेट लिया है अब मैं इसको कि यह टेप के मिदद से चिपका लोगी हाँ कि टाही ठी रहना चाहिए डिला नहीं होना चाहिए नहीं तो श्टिक से किसा जाएगा और यह फ्लॉर ट्री अच्छा नहीं मैंने इस तरह से कि मैंने दो एक्सरे लपेट लिए हूँ अब मैं तीसरा एक्सरे लपेट में इसी तरह से और इसी तरह से करके मैं पांचों एक्सरे इतनी इतनी दूरी पर कि देखिए दू दू इंच की दूरी पर करके यहां से दू या डाई इंच की दूरी पर इस तरह से मैं पूर एक्सरे लपेट लूए और त्यायर हो गया है और यह जो बाद में बचींव इस्टिक थी मैंने उसके उपर भी इस तरह से टेप लिपेट लिए आप चाहें तो कोई भी टेप लिपेट सकते हैं यह देखें मेरा ट्री बनके तयार हो गया है अब हम इसको इस तरह से खड़ा करके किजी भी पॉट में लगा सकते हैं मैं इसको लगा के बताती हूं आपको यह देखिए मेरा फ्लॉवर ट्री उसमें बॉट्म में सेट हो गया है अब में इसके उपर यह कुछ इस तरह फ्लॉवर लगा देती हूं यह देखिए यह कितना सुंदर लग रहा है आप इसको अपने घर में कहीं भी डेकोरेट कर सकते हैं कि देखिए मेरा यह ट्री त्यार हो गया है अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थेंक यू और मेरे नए नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है थेंक यू